तो आज की वीडियो में जिस कहानी से हम इंग्लिश वर्ड्स और फ्रेजस का हिंदी और मतलब समझने वाले है वो है गोल्डन टच या सुनेहरा स्पर्श यह एक मौरल स्चोरी है यह आपको एक पार्ट देती है तो पहले हम स्चोरी को पढ़ेंगे और उसका हिंदी और मतल समझेंगे तो इससे आपको उसका प्रैक्टिकल यूस पता चलेगा तो आएए शुरू करते हैं स्टोरी को समझना तो फ्रेंट्स आज जो स्टोरी हम देखने वाले है वो है गोल्डन टच या सुनेहरा स्पर्श तो कहानी शुरू होती है एक पार्ट से तो हमें यह पार् इसका मतलब लालच हमेशा अदो गती की और ले जाता है आए इस स्टोरी को शुरू करते हैं यह कहानी एक बहुत ही लालची अमीर आत्मी की है जो सयोग वश एक परी से मिलता है तो फैरी's hair was caught in a few tree branches उस परी के बाल पेड की कुछ डालियों में फस गये थे realizing he had an opportunity to make even more money he asked for a wish in return for helping the fairy यह जानकर के पैसे जादा बनाने का यह अच्छा मौका है उसने परी को मदद करने के बदले में एक वर्दान मांगा he said all that I touch should turn to gold and his wish was granted by the grateful fairy उसने कहा वो सब सोने में बदलना चाहिए जो मैं सपर्ष करू और आभारी परी ने उसकी यह इच्छा को दान दिया the greedy man rushed home to tell his wife and daughter about his new boon all the while touching stones and pebbles and converting them into gold लालची आत्मी अपनी बीवी और बच्ची को अपने नए वर्दान के बारे में बताने के लिए जल्दी से घर दोड़ा और वो सारा वक पत्थर और कंकट को छू कर सोने में बदल रहा था once he got home, his daughter rushed to greet him एक बार वो घर पहुंचा, उसकी बेटी दौड़ते हुए उसको प्रणाम करने गई as soon as he bent down to scoop her up in his arms, she turned into a gold statue जैसे ही वो अपने हातों में उसे जट से उठाने के लिए जुका, वो सोने की मूर्ती मदल गई he realized his folly and spent the rest of his days searching for the fairy to take away his wish उसे अपने मूर्कता का एसास हुआ, और अपनी बाकी जिंदगी परी को वर्दान वापिस लेने के लिए धूनता रहा moral of the story, greed will always lead to downfall कहानी का part यह है, लालच हमेशा अदोगदी की ओर ले जाता है तो friends, यह तो था story, The Golden Touch, यह सुनेहरा स्पर्ष अब friends, इस story के अंदर के आने वाले जो मुश्किल इंग्लिश के शब्द और फ्रेजस हैं, उसका हम हिंदीय मतलब समझने वाले तो आई यह शुरू करते हैं, तो पहला line है, The Golden Touch Golden का मतलब है सुनेहरा, Touch का मतलब है स्पर्ष Greed will always lead to downfall, Greed का मतलब है लालच, Always का मतलब है हमेशा, Lead का मतलब है के तरफ और downfall का मतलब है अदोगती, This is a story of a very greedy rich man who chanced upon meeting a fairy यह story का मतलब है कहानी, Very का मतलब है बहुत, Rich का मतलब है Amir, To Chance Upon, यह एक मुखडा है, इस का मतलब है Sayyogvash, और Fairy का मतलब है Pari, The fairy's hair was caught in a few tree branches, यहां Hair का मतलब है बाल, Caught का मतलब है Few का मतलब है कुछ, और Branches का मतलब है धालिया, Realizing he had an opportunity to make even more money, he asked for a wish in return for helping the fairy यहां Realize का मतलब है ऐसास होना, Opportunity का मतलब है मौका या आवसर, More का मतलब है जादा, Ask का मतलब है पूछना, Wish का मतलब है वर्दान, In Return For, यह एक मुखडा है, इस का मतलब है के बदले में, Help का मतलब है मदद करना He said, All that I touch should turn to gold, and his wish was granted by the grateful fairy यहां Turn का मतलब है बदलना, Grant का मतलब है देना, और Grateful का मतलब है आभारी The greedy man rushed home to tell his wife and daughter about his new boon, all the while touching stones and pebbles and converting them into gold यहां Rush का मतलब है जल्दी, About का मतलब है के बारे में, Boon का मतलब है वर्दान All the while, यह एक मुखड़ा है इसका मतलब है सारा समय यह सारा वक्त Stones का मतलब है पथर, Pebble का मतलब है कंकड, Convert का मतलब है बदलना, और Into का मतलब है में Once he got home, his daughter rushed to greet him यहां Once का मतलब है एक बार, Got Home का मतलब है घर पहंचना, Greet का मतलब है नमस्कार करना As soon as he bent down to scoop her up in his arms, she turned into a gold statue यहां As soon as, यह एक मुखड़ा है इसका मतलब है जैसे ही Bent down, इसका मतलब है जुकना To scoop, यह एक मुखड़ा है इसका मतलब है जट से उठाना Statue, statue का मतलब है मूर्ती He realized his folly and spent the rest of his days searching for the fairy to take away his wish यहां folly का मतलब है मूर्कता Spent का मतलब है बिताना और search का मतलब है ढूनना तो friends, यह हुआ कहानी के अंदर आने वाले मुश्किल, शब्द और मुखड़ो का हिंदी में मतलब अब आए थोड़ा exercise कर लेते इससे आपको पता चलिएगा कि आपको कितने English के words याद रहे हैं अब मैं जो questions पूछूँगा वो इस story को आधार करके पूछूँगा तो अगर मुझे English में बोलना है सुनेहरा तो मैं कौनसा शब्द इस्तमाल करूँगा तो वो है golden अगर मुझे बोलना है स्पर्ष तो English में कौनसा वर्ड होगा तो वो है touch अगर मुझे बोलना है हमेशा तो English में word लगेगा always अगर मुझे English में बोलना है अमीर तो कौनसा शब्द इस्तमाल होगा तो वो है rich अगर मुझे English में बोलना है परी तो मैं कौनसा शब्द इस्तमाल करूँगा तो वो है fairy अगर मुझे मुझे मुखड़ा इस्तिमाल करना है पेड की ढाली तो English में उसका phrase लगेगा branches of tree अगर मुझे इंग्लिश में बोलना है पोचना तो कौनसा शब्द लगेगा तो वो है ask अगर मुझे बोलना है आभारी तो English में कौनसा शब्द लगेगा तो वो है grateful अगर मुझे इंग्लिश में बोलना है वर्दान तो मैं कौनसा शब्द इस्तिमाल करूँगा तो वो है boon अगर मुझे बोलना है इंग्लिश में नीचे जुकना तो मैं कौनसा मुकडा इस्तिमाल करूँगा तो वो है bent down अगर मुझे इंगलिशाः बोलना है मूर्थी तो मैं कौना शब्द इस्तेमाल करूँगा तो वो है… Statue। अगर मुझे इंगलिशाः बोलना है बिताना तो मैं कौन सा बढकर इस्तेमाल करूँगा तो वो है Spend। तो friends ये था Story The Golden Touch या सुनहरा स्पर्ष। इस कहानी के थुरू हमने इंग्लिश के words और phrases का हिंदी और मतलब समझा अगर आपको इस वीडियो से कुछ ही मत मिलाओ तो जरूर इस वीडियो को एक like कीजिए और अपने friends के साथ इसे share कीजिए और नीचे comment section ने बता है कि इस वीडियो को कैसे improve किया जाए अगर आप मेरी वीडियो के future notifications चाहते हैं तो subscribe बटन जरूर दबाएए और पास में जो bell icon है उसको ही press कीजिए ताकि आपको मेरे future videos का notification मिलता रहे Thank you for watching and keep learning